हेलो बच्चों, आज हम लोग कक्षा सात गृह शिल्प के पाठ तीन पोषक तत्व और पोषण क्या है इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों, कक्षा में निधि श्यामपट्ट पर लिखे गए वाक्यों को ठीक ढंग से कॉपी पर नहीं उतार पाती थी। उसे लिखे हुए वाक्यों को पढ़ने में भी असुविधा होती थी। एक दिन विद्यालय में स्वास्थ्य परीक्षण हेतु चिकित्सक दल आया। सभी बच्चों के साथ निधि का भी स्वास्थ्य परीक्षण किया गया। चिकित्सक ने बताया कि निधि के आँखों की रोशनी कम हो रही है क्योंकि उसके शरीर में विटामिन ए की कमी हो गई है। निधि के माता पिता से बातचीत करने से पता चला कि निधि ठीक ढंग से भोजन नहीं करती है। वह विद्यालय आने से पूर्व भी दूध या नाश्ता नहीं लेती है। तब अध्यापक ने उसके माता पिता को बताया कि डॉक्टर ने निधि को ऐसे भोज्य पदार्थों को दिए जाने को कहा है जिसमें विटामिन ए पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो, जैसे गाजर, पपीता, गोभी एवं टमाटर आदि। इन पदार्थों का सेवन करने से निधि की समस्या दूर हो सकती है। शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाने से हमारा शरीर रोगग्रस्त हो जाता है, यानी हम बीमार पड़ जाते हैं। अतः हमें प्रतिदिन के आहार में ऐसा भोज्य पदार्थ लेना चाहिए, यानी ऐसा भोजन खाना चाहिए जो हमारी उम्र एवं शरीर की आवश्यकता अनुसार पोषक तत्वों की पूर्ति कर सके। निधि ने घर आकर अपनी दीदी से पूछा कि पोषक तत्व क्या होते हैं। दीदी ने बताया कि जो हम भोजन करते हैं उसमें कई प्रकार के तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर को स्वस्थ एवं निरोग रखते हैं, यानी जो हमें स्वस्थ और बीमारियों से बचाते हैं, वही पोषक तत्व कहलाते हैं। भोजन में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण एवं जल आदि पोषक तत्वों का होना आवश्यक है। विभिन्न पोषक तत्वों में जल का भी महत्वपूर्ण स्थान है। हमारे शरीर में जल की मात्रा लगभग पचपन से सत्तर प्रतिशत होती है। जल का कार्य भोजन को घुलनशील बनाना है। शरीर के जो अनावश्यक पदार्थ हैं उनको पसीने और मूत्र द्वारा बाहर निकालना है।
जल विभिन्न पोषक तत्वों को शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुँचाने का कार्य करता है। शरीर में उपस्थित जल हमारी त्वचा को नर्म, मुलायम एवं चमकदार बनाते हैं। हमें प्रतिदिन आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। आइए अब मैं आपको विभिन्न प्रकार के पोषक तत्वों के बारे में बताती हूँ। विभिन्न पोषक तत्वों की प्राप्ति के प्रमुख स्रोत क्या हैं, उनके कार्य क्या हैं और उनकी कमी से कौन-कौन सी हानियाँ यानी बीमारी हो सकती है। तो सबसे पहले आता है प्रोटीन। प्रोटीन हमें अंडा, मछली, सोयाबीन, राजमा, दाल आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य शरीर एवं मांसपेशियों का निर्माण करना है। कार्बोहाइड्रेट के अभाव में ऊर्जा प्रदान करना है। इसकी कमी से हमारी शरीर एवं मांसपेशियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी हो जाती है, यानी हम जल्दी ही बीमार पड़ जाते हैं। दूसरा है कार्बोहाइड्रेट, जिसमें ये हमें अनाज, आलू, शकरकंद, पपीता आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य शरीर को ऊर्जा प्रदान करना है, शरीर में वृद्धि एवं विकास करना है और रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करना है। इसकी कमी से शरीर के तापमान, ऊष्मा में कमी हो जाती है, हमारा शरीर कमज़ोर हो जाता है और त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। फिर है वसा। अंडा, मछली, मांस, मूंगफली, मक्खन एवं सभी प्रकार के तेल आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य शरीर को तापमान नियंत्रित करना है, त्वचा को चिकना व शरीर को सुडौल बनाना है, त्वचा में झुर्रियों का ना पड़ना, शरीर के कोमल अंगों की रक्षा करना। इसकी कमी से हमारी त्वचा की चमक कम हो जाती है और त्वचा खुरदरी यानी खुश्की हो जाती है। आंतरिक अंगों में चिकनाहट की कमी के कारण क्रियाशीलता में कमी आ जाती है, शारीरिक वृद्धि रुक जाती है। अब है विटामिन ए। अंडा, मछली, गाजर, आम, टमाटर, हरी सब्जियां, दूध आदि से प्राप्त होती है। दूध आदि से प्राप्त होती है। इस इसका कार्य आँखों की रोशनी बढ़ाना है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना है, त्वचा को स्वस्थ बनाना है, पाचन में सहायक होती है। इसकी कमी से आँखों में रतौंधी रोग हो जाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और त्वचा रूखी हो जाती है। अब है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। ये हमें छिलकेदार अनाज, दाल, खमीर, सोयाबीन, मूंगफली, हरी सब्जियाँ, दूध, मांस, मछली, अंडा आदि से प्राप्त होती है। इसका कार्य पाचन क्रिया ठीक रखना है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना है, शरीर की वृद्धि व विकास में सहायक होना है, त्वचा व नेत्रों को स्वस्थ रखना है। बे इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है, शरीर में सूजन आ जाती है, सांस लेने में कठिनाई होती है और पाचन क्रिया ठीक नहीं रहती है। अब है विटामिन सी। ये हमें खट्टे फल, संतरा, नींबू, आंवला, नारंगी, टमाटर, हरी मिर्च आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य दांत एवं मसूड़ों को मजबूत रखना है, घाव शीघ्र भरने में सहायक होती है, रक्त वाहिनियों को मजबूत बनाना है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, दांत और मसूड़े कमज़ोर हो जाते हैं और घाव को भरने में टाइम लगता है। विटामिन डी, ये हमें सूर्य की किरणें, दूध, दही, मक्खन, अंडा, मछली, मांस आदि से प्राप्त होती है। विटामिन डी का हमारे शरीर में बहुत अहम काम है। ये हमें दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाता है। शरीर में कैल्शियम तथा फास्फोरस के लवणों को संशोधित करने में सहायक होता है। इसकी कमी से शरीर की हड्डियाँ विकृत हो जाती हैं और भूख कम हो जाती है। फिर है विटामिन ई। विटामिन ई अंकुरित अनाज, फल, सब्जी, घी, तेल, दूध, अंडा, मांस, मछली से प्राप्त होती है। इसका कार्य संतान उत्पन्न करने की क्षमता हेतु आवश्यक होता है। शरीर में कैल्शियम तथा फास्फोरस के लवणों को शोधित करने में सहायक होती है। इस, इसकी कमी से स्त्रियों में बंध्यता रोग, जिसके कारण संतान उत्पन्न करने की क्षमता में कमी आ जाती है। फिर है विटामिन के। ये हमें बंद गोभी, टमाटर, मटर, पनीर, सोयाबीन, पालक, अंकुरित अनाज आदि में प्राप्त होता है। इसका कार्य रक्त के जमने में सहायक होता है और ये पाचन क्रिया में सहायक होती है। इसकी कमी से रक्त जमने की क्षमता में कमी आ जाती है। शरीर में रक्त अधिक बढ़ने के कारण, अधिक बहने के कारण रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। फिर है खनिज लवण।
खनिज लवण, ये हमें दूध, घी, मक्खन, अंडे की जर्दी, मछली, हरी सब्जियां आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य रक्त एवं हड्डियों के निर्माण में सहायक होता है। हृदय की गति को सामान्य रखता है। इसकी कमी से दांत व हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। शरीर का समुचित विकास नहीं हो पाता है। फिर है लोहा। लोहा ये हमें सेब, हरे पत्तेदार सब्जियां, केला, शहद, गुड़, अनार, किशमिश, मांस आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य शरीर को स्वस्थ रखना एवं शक्ति प्रदान करना है। लौह तत्व के द्वारा रक्त में हीमोग्लोबिन की वृद्धि होती है। इसकी कमी से एनीमिया यानी रक्त की कमी नामक रोग हो जाता है। हमारा शरीर कमज़ोर और पीला पड़ जाता है। अब है आयोडीन। आयोडीन युक्त नमक, प्याज, लहसुन, दूध, मांस, मछली आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य थायराइड ग्रंथियां संबंधी कार्य करना है। शारीरिक वृद्धि व विकास में सहायक होती है। इसकी कमी से शरीर में घेंघा, गल ग्रंथियों में सूजन रोग हो जाता है। शारीरिक एवं मानसिक विकास रुक जाता है। अब है रेशेदार फाइबर भोजन। ये हमें फल, सब्जियां एवं साबुत अनाज आदि से प्राप्त होता है। इसका कार्य भोजन को पचाने में महत्वपूर्ण भूमिका है। इसकी कमी से हमारा तंत्र, पाचन तंत्र कमज़ोर हो जाता है। अब है जल। स्वच्छ पेयजल पेय पदार्थ जैसे शरबत, शिकंजी, लस्सी, मट्ठा, नारियल पानी आदि से प्राप्त होता है। जल का कार्य भोजन के पाचन एवं शरीर के तापमान को नियंत्रण रखना है। इसकी कमी से पाचन क्रिया प्रभावित होती है। धन्यवाद।